स्टुडेंट्स आप सबके एक्जाम जो आप चानते हो 15 फरबरी को बताया गया था कि भूने वाला है उसके डेटशीट का बच्चे इंदिजार करे थे आपके लिए बहुत अच्छी खुशकबरी है कि आपके डेटशीट आप ही गई है और साथ में ही प्रोटोकॉल्स की ज यह फर्स्ट स्टेप है तो और सो एक्जाम बोड एक्जाम चूंकि यह जो प्रैक्टिकल एक्जाम होंगे इनके माक्स जो होंगे वो फाइनली एड होंगे आपके एक्जाम के रिजल्ट में ठीक है इस बार जो एक्जाम हो रहा है इंटरनल वो थोड़ा सा स्ट्रिक्टर है अगर हम consider करें last year के exam से क्योंकि last year क्या वातना कि teachers जो थे school के उन्होंने बहुत late marks भेजे थे चुकि covid का time था तो ऐसा हो गया था और school के पास excuse था again बीच में हम यह session को समझे थे यह covid free session है अब कोई issue नहीं है अब फिर से covid is knocking the door और numbers जिस हिसाब से बढ़ते जा रहें कहना मुश्किल है कि आपकी जो यह अभी जो guidelines आई हैं इसमें changes आएंगे या नहीं इस guidelines में आगे यह भी लिखा हुआ है कि based on the situation अगर situation या scenario change हुआ तो आपके guidelines change होंगे हमारे प्रधान मंत्री health minister और आपके education minister है सबकी meeting हुई है और ततकाल covid protocols को follow करने के लिए school को notice भी दिया गया है कि schools जो होंगे वो covid के protocols को follow करते हुए आपके practicals लेंगे छोटे-छोटे batches बनाएंगे 15-15 बच्चों का और उसके बाद social distancing का पालन करते हुए अभी exam लेंगे यह चार्ड है कि आपका board exam हो हो जाए on time but जिस तरीके से numbers बढ़ रहे हैं उस तरीके से कहा नहीं जा सकता है कि आपका exam postpone होगा delay होगा online होगा या क्या होगा that will be decided by the severity of covid वैसे तो यह 27 page का बहुत बड़ा pdf है लेकिन इसमें जो important चीज़े वह first page पे ही mention किया वा है कल में एक video बनाई ती elaborate video इसको पूरा कपूरा explain किया था आप description box में जाकर के उस video की link देख सकते हैं आपको elaborate explanation मिल जाएगी आप तेख सकते हैं आपको first january को free कर दिया गया वह second january से start होंगे और February to 14 तक वह end करेंगे तो इसमें format क्या होगा जैसे आज आज आपका practical exam अपो जानवरी है तो आज आप सबके practical exams होंगे class 10 वालों के लिए external examiner नहीं आएंगे तेकिन class 12 वालों आपके लिए जो है पूछेंगे आपका एक तो पेपर वर्क होगा लिखो गे भी और आपको practical करके भी दिखाना है और बेस्ट वन दाट वो आपको marks देंगे उनके सामने ही उन marks को upload करके भेजना है CBC को और एक बार upload हो गया तो यू के नॉट मेक एनी changes आप अगर बिना कोई reason की अगर आप absent हो गए तो आपके practical exam में लिखा जाएगा absent but if you have certain reason मान लो कोई covid positive हो गया या कोई ऐसा बड़ा issue हो गया किसी के साथ तब अगर आप अपनी school को pre-inform कर देते हो तो फिर आपका practical reschedule भी होगा ठीक है there is a difference अब कुछ बच्चे इसमें बह medical certificate अगर मालो आप जूट मूट का बोल दो कि भाई मैं भी मालू रिशेडूल तो हो जागा फिर but you'll have to show the medical certificate at that time तो ये जो dates हैं उसी date को upload करते रहना है आप अपने school के teacher के साथ अच्छे terms बना के रखिए क्योंकि external तो ठीक है external नाम से जड़ा ड़ लगता है लेकिन ड़ने की बात नहीं है क्योंकि final mark जोगा वो आपके school के teacher से पूछ की देंगे क्योंकि कभी कबार क्या होता है ना कि जो अच्छा student है वो भी कभी-कभी answer गलत दे देता है या गरबर दे देता है लेकिन school जो है वो अपने अच्छे student को promote करेगा क्योंकि ultimately हर school को अच्छे results चाहिए होता है और कम से कम school वालों की कोशिस हो दिये कि internal assessment में बच्चों को लग तो आप अपने teachers के साथ अच्छे terms मना कर रखी अगर अच्छे terms नहीं भी है कुछ बच्चे शरारती होते हैं उनकी image खराब होती है तो भी school के teachers है आपके लिए थोड़े से वो soft corner जरूर रखते होगे तो आप अपने teacher के साथ बात कीजिए अब ज्यादा दिन बचा नहीं ह जो भी update होगा बच्चों को चैनल के माधियम से जरूर दिया जाएगा सारे mcqs बताए जाएंगे important सारे dates दे जाएंगे सारी चीजे बताए जाएंगी और last moment में आपको guest questions भी दे जाएंगे last year बहुत से बच्चों को guest questions match होता है and that will be free of cost आपको उसके लिए कुछ payment नहीं कर अना किया है बस चैनल को subscribe करना है और अपने दोस्तों के साथ share करना है so all the very best to all students